हाय एवरीवन, उम्मीद करते हैं कि आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। जैसे कि आप सभी जानते हैं कि बिहार में जो है बारिश कम होने के चलते जो भी यहाँ पे खरीफ फसल है, जैसे कि आपका धान मक्का वगैरह वगैरह है या फिर जूट फसल है, उसका जो है भारी नुकसान यहाँ पे पहुँच रहा है। काफ़ी सारे किसान ऐसे हैं जो कि सिंचाई करके ही अपने फसल को उपजा रहे हैं। ऐसे में आप सभी को पता ही है कि बिहार सरकार के द्वारा इसके लिए जो है डीजल अनुदान के लिए ऑनलाइन फॉर्म फिलअप किए जा रहे हैं, जो कि मतलब दो तीन साल से बंद ही था, जैसे कि आप सभी को पता ही है। तो अभी जो है फिर से इसके लिए फॉर्म फिल किए जा रहे हैं। और इसमें हम बात करें तो अगर आप धान के लिए आवेदन करना चाहते हैं या फिर मौसमी फसल या फिर जो भी तिलहनी दलहनी होता है उसके लिए आप आवेदन करना चाहते हैं तो आपको जो है तीन सिंचाई के लिए यहाँ पे मौका दिया जा रहा है। और वही आप धान का बिचड़ा जूट के लिए करना चाहते हैं तो आपको जो है दो सिंचाई का यहाँ पे मौका दिया जा रहा है। अब यहाँ पे आपको हम बता दें कि कल या फिर परसों मैंने एक वीडियो बनाकर आपको जानकारी दिया था कि अगर आप एक किसान हैं और तीन सिंचाई के लिए आवेदन करना चाहते हैं तो कैसे करेंगे। उसमें मैंने एक गलती किया हुआ है, जो गलती के लिए मैं आपसे माफ़ी मांगने आया हूँ, क्योंकि देखिए इंसान से तो गलती हो ही जाती है, ऐसा नहीं है कि मैं भगवान हूँ, सभी मुझे पता है, कहीं ना कहीं मिस्टेक हो ही जाती है। और पहला मेरा गलती है और उसको मैं एक्सेप्ट कर रहा हूँ और आपसे माफ़ी भी मांग रहा हूँ। गलती मैंने क्या करा था, सबसे पहले आपको बता दें कि उस वीडियो को मैंने हटा दिया हुआ है क्योंकि मैंने उसमें गलती किया हुआ है। एक्चुअली हुआ क्या कि मैं रिसर्च कर रहा था कि जो भी किसान है ना, एक बार में मतलब एक किसान तीन सिंचाई के लिए आवेदन कैसे करेंगे। तो उसमें रिसर्च में काफ़ी सारे लोग से मैंने जा, जानना चाहा तो उन्होंने कहा कि मैंने एक सिंचाई के लिए आवेदन कर लिया है तो दूसरे या फिर तीसरे सिंचाई का जो ऑप्शन है वो डिसेबल हो गया है। और मैंने भी यहाँ पे रिसर्च करा तो वही मेरे सामने आया। तो मैंने यहाँ पे गलती से क्या बता दिया कि जो भी एक सिंचाई के लिए आवेदन कर लिए हैं उनको जो है दूसरे या फिर तीसरे सिंचाई के लिए आवेदन नहीं करने का मौका मिलेगा। यानी कि एक बार में अगर आपने एक सिंचाई के लिए आवेदन कर लिया है तो आपको जो है दूसरा तीसरा सिंचाई के लिए आवेदन करने का मौका नहीं मिलेगा, जो कि ये सारा सारा मुझसे जो है गलती यहाँ पे कहा गया है। ऐसा नहीं कहना चाहिए, क्योंकि काफ़ी सारे लोग ऐसे हैं जो एक सिंचाई के लिए आवेदन किए हुए हैं, उनका पैसा भी आ गया है और वो जो है दूसरा सिंचाई के बारे में मतलब अप्लाई करने के लिए सोच रहे हैं। तो आप हो सकता है कि साइट का मतलब प्रॉब्लम होगा, इसी चलते मैं भी थोड़ा सा मतलब कंफ्यूज हो गया और आपको जो है गलत इन्फॉर्मेशन यहाँ पे दे दिया। क्योंकि अगर आपने भी एक सिंचाई के लिए आवेदन फॉर्म फिल कर लिया होगा तो दूसरा सिंचाई और तीसरा सिंचाई के लिए डिसेबल हो गया होगा, आप खुद जाकर चेक कर सकते हैं। उसमें मैंने एक और जानकारी दिया था कि किसान चाहे तो एक बार में तीन सिंचाई के लिए आवेदन कर सकता है, तो ये तो बात परफेक्ट है। आप खुद जाकर देखेंगे कृषि विभाग के द्वारा एक अधिसूचना जारी किया गया है जिसमें कहा गया है कि किसान चाहे तो एक बार में एक सिंचाई के लिए या फिर अधिकतम तीन सिंचाई के लिए भी आवेदन कर सकता है। अगर लास्ट में आप आवेदन कर रहे हैं तो तीन सिंचाई के लिए भी आवेदन कर सकते हैं, तीनों सिंचाई का पैसा आपको दिया जाएगा, जैसे कि मैंने आपको उस वीडियो में बताया ही था, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे गलती बस एक ही करा हुआ है। मैंने यहाँ पे आ, मतलब बोलने से पहले मुझे क्या बोलना चाहिए क्या नहीं बोलना चाहिए मैं थोड़ा सा ध्यान नहीं दिया और यहाँ पे गलती से मैंने बोल दिया कि जो भी किसान एक बार में आवेदन कर लिए हैं, एक सिंचाई के लिए आवेदन कर लिए हैं, उनको जो है दूसरा सिंचाई के लिए आवेदन करने का ऑप्शन नहीं मिलेगा। तो यही मेरा जो है सबसे बड़ा मिस्टेक है और इसी को लेकर जो है काफ़ी सारे लोगों ने कहा भी हुआ है, जैसे कि हमारे रिस्पेक्टेड यूट्यूबर हैं शमशाद हुसैन जी, सैयद शमशाद हुसैन जी, उनके जो उनका यूट्यूब चैनल है वाह सिंपल है, जैसे कि आप सभी उनका वीडियो देखते ही हैं। तो उन्होंने कहा हुआ है कि Umesh Talks ने यहाँ पे गलत जानकारी दिया हुआ है, तो भाई माफ़ कर दीजिएगा, मैंने यहाँ पे गलत जानकारी दिया हुआ है।
मुझसे गलती हुई है और मुझे मतलब मेरे गलतियों को सुधारने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। ऐसे मैं भविष्य में तो कोई गलती करूंगा नहीं, या फिर मैंने पास्ट में भी नहीं किया हुआ है, लेकिन ऐसे भविष्य में कोई गलती करता हूं तो प्लीज़ भाई लोग आप मेरा सपोर्ट करिएगा और जहां भी मैं गलत हूँगा आप लोग आवाज़ उठा सकते हैं। तो बस आज की इस वीडियो में इतना ही। बाकी जो भी मैंने गलती करा हुआ है तो इंसान से तो गलती हो ही जाती है, मेरे से भी गलती हुआ है, मैंने मतलब हंड्रेड टेन परसेंट मैं एक्सेप्ट कर रहा हूँ कि ऐसा नहीं है। और एक्चुअली हुआ ये कि मेरा जो है डिजिटल अनुदान पर उतना एक्सपीरियंस भी नहीं था, क्योंकि ये सारे चीज़ जो एक्सपीरियंस ही होते हैं, क्योंकि आप सभी को पता ही है कि तीन चार साल से बंद ही पड़ा था, उससे पहले मैं उतना एक्टिव नहीं था इन सब चीज़ों में, ठीक है। तो कहीं ना कहीं मुझसे गलती हुआ है, मुझे एक्सपीरियंस नहीं था, मैंने यहाँ पे गलती से बोल दिया, ठीक है। तो प्लीज़ आप लोग मुझे माफ़ कर दीजिएगा। उम्मीद करते हैं कि आप लोग माफ़ कर देंगे, छोटा भाई समझ के, और माफ़ करने वाले भगवान होते हैं। तो बस आज की इस वीडियो में इतना ही। चलिए मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप जहाँ भी रहें सुरक्षित रहें, स्वस्थ रहें। बहुत बहुत धन्यवाद।